सो, नमस्कार दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब लोग अच्छे हो, सेफ हो। सो, दोस्तों, जैसे कि आज का थंबनेल देख के तो आपको पता चल ही गया रहेगा कि आज का जो टॉपिक है वो है ये स्पेशली धागे के ऊपर है, जिसमें हमें बहुत सारे लोगों ने कमेंट करके परेशान करा दिया है। तो एक चीज़ मैं बोलना चाहूँगा कि Threading जो करना है वो क्यों करना है पहले आपको पता होना चाहिए, उसके बाद जो है ये चीज़ काम में आएगा। ठीक है, आपको जानकारी होना चाहिए कि Threading क्यों करते हैं। आजकल जो है स्टाइल बन चुका है, ट्रेंड बन चुका है, धागा बांध के दे रहे हैं, जबकि नए बैट में एक्चुअली ट्राई करो कि जितना नहीं हो सके करो मत Threading. जब बैट फट जाएगा तो तभी Threading करो। और दूसरा चीज़, ये जो धागा है, ये एक्चुअली में जो धागा है ये कोई स्पेशल धागा नहीं है। मैं आपको एक बात बताऊंगा, ये जो धागा है ये जो मच्छी पकड़ते, फिशिंग करते, उसका धागा है। इसको eight into three M M बोलते हैं। Eight into three M M का धागा, मोटा वाला धागा, बहुत हाई क्वालिटी का है, कोई स्पेशल कंपनी का नहीं है, आपको धागे के दुकान में मिलेगा। मुझे बहुत लोगों ने परेशान किया, ये भाई ये कहाँ मिलता है, क्या है क्या नहीं। दोस्तों ये नॉर्मली आपको मिल जाएगा, धागे का जनरल टाइप स्टोर होता है, वहाँ ढूंढिए आपको मिलेगा। बट एक चीज़ याद रखिए, एट इंटू थ्री जो बेस्ट क्वालिटी का है और फिशिंग थ्रेड। और साथ में जो ये आप देख रहे हो, ये धागा जो बांधते हो, इसमें एक चीज़ होता है, पहला चीज़ कि जब भी धागा बांधो तो ये यहाँ का एकदम दब के ख़राब नहीं होना चाहिए, नया बैट है। दूसरा चीज़, यहाँ पे प्रेस करेगा तो प्रेस नहीं होना चाहिए। ये जो एक क्वालिटी होता है ना, ये जब कोई एक्सपीरियंस लेता है काम करने के बाद, उसके हाथों में वो चीज़ आता है। आज नहीं कि एक मिनट में आप सीख जाओगे, ऐसा नहीं, कोई भी सीख सकता है, बट वो चीज़ को समय देना पड़ता है। समय ही सब कुछ है, समय दोगे तो हर एक चीज़ होगा। सो, दोस्तों इस तरीके से जो है हम लोग Threading करते हैं, हालांकि हम लोग जो है अवॉइड करते हैं, बट डीलर लोग जो है चीज़ इस तरीके से चाहिए होता है उन्हें, क्योंकि पब्लिक जो है डिमांड करती है। सो, मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि याद रखिए, करा के लो अगर आपको ज़रूरत है तो, नहीं तो ये बैट फटने में आपको काम आता है Threading. और एक बार ध्यान से एक बार देख लो क्वालिटी, क्वालिटी है चीज़ में और बहुत बेहतरीन चीज़ है। फिशिंग थ्रेड बोलना है, फिशिंग थ्रेड, ओके। हम लोग जो है कोई चीज़ छुपाते नहीं है, डायरेक्टली बताते हैं। हम लोग अपने जितना भी सब्सक्राइबर है उनके साथ शेयर करते हैं अपना एक्सपीरियंस, ताकि आप लोग को भी नया कुछ सीखने मिले। हो सकता है आप लोग से मुझे भी कुछ सीखने मिल सकेगा लाइफ में, ऐसा है, ठीक है। सो साथ में सपोर्ट बनाते रहिए, आगे कुछ ना कुछ नया चीज़ आएगा और आप लोग को बेहतरीन चीज़ देने का मैं कोशिश करूँगा। अलविदा, take care, bye bye, support करते रहिए।